जैस्री राम आज गख्मापूर हनुमान मंदिर और जगाराम सेवा समिती द्वारा आयोजित इस भागवत कथा में आते हुए मुझे तहे दिल से प्रसन्नता होती है हमारे आदरनिय सुरेश शर्मा जी कह रहे थे कि नव दिन मैं यहां उपस्तित रहूं शर्मा जी मेरा धिवेशन चर रहा है मैं तन से तो पस्तित नहीं रह पाँगा बगर मन से नव के नव दीन मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा इस चन्रपूर के शक्तिदाईनी तेजोदाईनी माता महंकागी की इस भूमी में भागवत आचारिय नरेश भाई राज्य गुरू का मैं स्वागत भी करता हूं सन्मान भी करता हूं और उनके मधूरवानी से प्रभुराम की कथाए हमारे उखड़े तक पहुशने का शिरवाद मा शक्तिदाईनी तेजोदाईनी महंकागी उन्हें दे ये महंकागी के चर्णों में मैं प्रहर्थना करता हूं आदरनिय मनिशजी माराज ये तो हमारी ही चंदरपूर से है मगर उनको भी मैं सदिच्चा है देता हूं शुभकामनाई देता हूं स्री हरीश जी भट्टड इन्होंने भी अध्यक्षता का स्विकार किया और इस कारेकम का आयोजन बड़े शांदार गवरव शागी धंग से किया भट्टड जी को भी मैं इस जगे के पागक मंतर के नाते शुभकामनाय देता हूँ जब महाराज जी कह रहे थे मैं पूरा समय तो था नहीं मगर ये बास सही है कि मैं सहस्ता से जो लोग भजन पे यहां पे इकत्रित होके नुर्त्य कर रहे थे तब मैं उनके चेहरे पड़ रहा था उननिस सो पंचान्नू के पहगे में किताबे बहुत पड़ता था कई डिक्री आगी पना आजकर मैं चेहरे पड़ता हूँ और जब आपके चेहरे मैं देख रहा था तब मेरे ध्यान में आई कि ये जो चेहरी की खुशी है न ये कोई टीन टपर की मरसडी गाड़ी से नहीं मिल सकती है ये चेहरी की खुशी राम कथा शिव कथा या भगवान कथाओं में ही मिलती है कभी हमारे देश में ये तो भगवान का देश है इसके बारे में तो किसी के मन में शंका कभी उपस्तित नहीं हो सकती विश्व का हमारा अक्यगा ऐसा देश है जिसको भगवान ने भर भर के दिया अगर हम नारवे में जाएंगे तो छे मैने अंदेरा है, छे मैने उजागा है हम गंडन जाएगे तो कभी चार बजे सुर्य का, सुर्य दे होता है रात को दस बजे तक सुर्यास्त नहीं होता और कभी सबेरे आड़ बजे सुर्य दे होता है और चार वजे सुर्य वहां से गायब हो जाता है मगर हमारे देश में भगवान ने सब भरबर के दिया और इसी कारण इसी कारण आज दुनिया ये मान रही है कभी बच्पन में हमें टीचर सिखाते थे कि कन-कन में है भगवान कभी मा कहती थी मोसी कहती थी तब जो लोग भगवान को नहीं मानते वो कहते थे कभी है कनकन में भगवान तो वो भी हिरन्य कश्चुपू की तरह प्रशन पूछते थे बता कहा है भगवान आज अमरीका के रिसर्च में अमरीका के साइंटीश ने ये कह दिया है कि हर वस्तू में हर चीज में अनूरिनू है मगर उसके साथ एक गौड पार्टिकल है और इसलिए अमरीका में 20 लक्ष लोग आज अध्यात्म की और जा रहे परस्वापने वीडियो देखा होगा कि यूरोप में एक गाव का गाव जो वहां के अमीर थे धन्वान थे मगर मन में समाधान नहीं था वो गाव में आये और अब हरे राम हरे कृष्ण कहे रहे है उनको ध्यान में आया कि वो जो कागज के नोट में जो समाधान नहीं है उससे ज़्यादा समाधान ये हरे राम हरे कुष्ण के मंत्र में है तो आज हम समाधान के लिए जब यहां आए तो मेरा विश्वास है कि जीवन में धन आखरी सास तक काम आएगा मगर प्रभु राम का नाम ये इस जन्नम में भी काम आएगा और जब हमारा पुनर जन्म होगा तो निश्वित रुप से पहले सास से काम आएगा और पुरे देश में नहीं विश्वा में हमें एक सवाग्यशा गी है चन्रपूर की जन्ता इसले सवाग्यशा गी है कि जब बाविश जन्वरी को प्रभु राम के जन्वस्तान में अयोध्या का राम मंदिर दर्शन के लिए खुला होगा तो चन्रपूर कर जन्ता इया भिमान से कह सकती है कि कोई भी भक्त उस मंदिर के कोई भी द्वार से जाए वो द्वार हमारे चन्रपूर का है क्योंकि सारी लकडिया उस मंदिर को सारा काष्ट यह हमने अपने चंद्रपूर से दिया है तो भगवान के राम के चर्णों में तो सिर्फ इतनी ही प्रार्थना है भगवान जब भक्त आपके दर्शन के लिए हमारे लकडी के दर्वाजे से आएगा हमारे काष्ट के दर्वाजे से आएगा तो दस प्रतिशत पुन्य चंदरपुर की और भेज देना यही भगवान के चर्णों में प्रार्थना है मैं माराज जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि मैं अधिवेशन के चलते हुए यहां नहीं आ सकता और शर्मा जी बात रही कि यहां पे आकर मैंने मदद करने की बहुत यह यह तो सब भगवान का है मैंने क्या किया है आज जब मैं कारिकम में गया तो मुझे किसी ने बगा बटा गा मंदिर में आप जाईए दर्शन के लिए मैं अपने साकारी को बताया कि भगवान ने मुझे बगाया है इसलिए कि वहां पे भी मैं कुछ विकास कारे कर सकूँ और मैं अभिमान से कह सकता हूं कि मारास्टर में चाहे कभी भिमा शंकर जाईए भिमा शंकर को 150 करोड रुपे देकर जब वहां 350 पायरिया उतरनी पड़ती थी अभिमा शंकर को मैंने बदल दिया इसके पहले पुन्य श्रो का हिल्याबाई हुलकर ने किया उसके बात करने का सवभाग्य मुझे पाथ दोगा आप कभी ओंधा नागनाज जाईए वहां मैंने पैसे दिये यहां पे घृष्षनेश्वर जाईए महादेवण मैंने बनाया मुझे आज भी याद है कि एक भगवान मंदिर में मैं जब गया तो मुझे बेल पत्र नहीं मिले जब मैं वहां गया तो बेल पत्र मुझे नहीं मिले मैंने वहां के लोगों को शब्द दिया कि आपके भगवान का महादेव का मंदिर है आज मुझे बेल पत्र नहीं मिले क्योंकि आपका पहाड पे है मैं आपको विश्वास दूँगा कि दस साल के अंदर इतना बेल पत्र या होगा कि मंदिर भर जाए राज मैं अभिमान से कह सकता हूँ कि मैंने शिखर शिंगनापूर तिर्थक्षेत्र में बारासो बेल पत्र के पेड़ गागा है जो अब 15-15 फिट के हो गए और वहां से लोग मेरे नाम से अभिशेक करवाते है कि अब बेल पत्र की कोई कमी नहीं रही है मेरा विश्वास है कि हमारा देश विश्व गुरू बनाने की जो सोच संकव आदर्निय प्रधान मंत्री का है तो हम सामाजिक सांस करोतिक आर्थिक मगर उसके साथ अध्यात्मिक दृष्टिकों से अगर आगे नहीं जाएंगे अगर प्रभुराम की कथाओं से अपने अंतरमन को नहीं पवित्र करेंगे तो शायद धन तो रहेगा मगर समाधान नहीं रहेगा किसी ने सही कहा है कि अठाववी सदी में विज्ञान तंत्रध्यान का अभाव था सुक समाधान का प्रभाव था आदमी अकेला नहीं था अब विद्ञान का प्रभाव हुआ है तंत्रध्यान का प्रभाव हुआ है हाथ में मुबाईग आया है मगर आदमी दुखी है जिस देश में कहीं डिप्रेशन नहीं रहता था अब डिप्रेशन की गोगिया खानी पड़ती है गोगिया खाने के जग़ अगर सिर्फ जैसरी राम भी हर प्रोच कहते रहे मैं विश्वास से कहता हूँ कोई गोगिय नहीं लगती जिन्दगी बर सुख और समाधान भर भर के हमको मिलेगा परिवार भी अच्छा आगे बढ़ेगा और इसलिए नव दिन मैं तो कथा सुनने नहीं आ पाऊंगा मगर आप कथा जब सुनोंगे तो मैं आपको निशीत रूप से बोगूंगा कि ये नव दिन जीवन के सबसे अच्छे दिन रहेंगे और हमारे जीवन में बदलाव परिवर्तन अध्यात्म का होना चाहिए इसलिए भजन से हम आगे बढ़ते रहेंगे भोजन से तो शरीर को समाधान मिलेगा मगर भजन से मन को समाधान मिलेगा ये आपको विश्वास से मिलेगा बहुत बहुत शुभकामना है और शर्मा जी जब भी मेरी याद आएगी बता देना इस मंदिर के गए में आपके साथ खड़ा हूँ धन्यवाद